हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास नाइन्थ में chapter number 3 coordinate geometry में exercise 3.3 कराऊंगी एनसीईआरटी की। लास्ट वीडियो में हमने अपनी exercise 3.2 की थी, ठीक है ना। तो आज हम एक्सरसाइज कौन सी करेंगे, 3.3। देखो बहुत आसान एक्सरसाइज है, हमारे वही कंसेप्ट पे बेस्ड है। यहाँ पर क्वेश्चन है आपके पास फर्स्ट, इन विच क्वाड्रेंट और on which axis do each of the points, आपको कुछ पॉइंट्स यहाँ दे रखे हैं, लाइक कह रहे हैं कौन से क्वाड्रेंट में या फिर कौन सी एक्सिस पर ये सारे पॉइंट्स जो है वो लाई करते हैं, वो आपको बताना है। आगे लिखा है verify your answer by locating them on cartesian plane. अब आपको इसको क्या करना है, cartesian plane पे लोकेट करके वेरीफाई भी करना है कि आपके आंसर सही है या नहीं है, ठीक है। जैसे देखो आपको यहाँ पर लिखा है माइनस टू और फोर, पहले मैं सारे पार्ट्स लिख लेती हूँ, ठीक है। यहाँ पर है थ्री और माइनस वन, माइनस वन और जीरो, वन और टू और माइनस थ्री और फाइव, ठीक है। तो हमने अपनी लास्ट वीडियो में समझा था कि क्वाड्रेंट्स क्या है, जो एक्सिस जो है cartesian plane को चार पार्ट्स में डिवाइड करता है, ठीक है ना। कैसे, देखो यही था, ठीक है ना। ये मेरे पास था वाई एक्सिस प्लस का, ये मेरे पास था एक्स एक्सिस प्लस का, ठीक है। ये मेरे पास था माइनस का एक्स एक्सिस और ये मेरे पास था माइनस का वाई एक्सिस, ठीक है। क्वाड्रेंट्स कौन कौन से थे, यहाँ था मेरे पास फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम यहाँ, अब मैं आपको ये इसके आंसर्स बताती हूँ कैसे लिख रहे हैं आपको। देखो पहले वाला x है, दूसरे वाला y है, ये आपको पता है माइनस का है, तो x जो है वो माइनस का या तो इसमें हो सकता है या फिर इसमें हो सकता है, इन्हीं दो क्वाड्रेंट्स में हो सकता है ना माइनस का। चलो y है प्लस का, y प्लस का इस वाले क्वाड्रेंट में है, ठीक है ना, ये रहा प्लस का। X माइनस का और y प्लस का कौन सा क्वाड्रेंट आया आपके पास, सेकेंड क्वाड्रेंट, ठीक है। तो हम यहाँ लिख देंगे सेकेंड क्वाड्रेंट, ठीक है। चलो नेक्स्ट, x है प्लस का, x प्लस का एक तो इस क्वाड्रेंट में हो सकता है और एक इस क्वाड्रेंट में हो सकता है, और y माइनस का, अब y माइनस का तो इसी क्वाड्रेंट में हो सकता है और एक इसमें, पर मेरे को तो इन दोनों में से कोई एक चाहिए ना, तो y माइनस का इसमें है, तो इसका मतलब कौन सा क्वाड्रेंट आया आपका, फोर्थ क्वाड्रेंट।
अगर आपको ये क्वाड्रेंट्स वाला कंसेप्ट क्लियर है तो आप बहुत आसानी से ये लिख सकते हो। अब है x जो है वो माइनस वन है, लेकिन y आपका जीरो है। तो मैंने आपको बताया था अगर y के कोऑर्डिनेट जीरो हो तो इसका मतलब वो पॉइंट कहाँ होगा, x axis पे। और अगर x के कोऑर्डिनेट जीरो होते हैं यहाँ पर और y कुछ होता तो वो क्या होता, y axis. ठीक है, तो इसको इसमें ढूंढने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, अब x भी प्लस का और y भी प्लस का है, तो देखो y और x दोनों प्लस के कौन से क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। ठीक है, ये रहा और ये रहा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है ना, तो इसका मतलब इसका आंसर आएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट। ठीक है, अब है माइनस थ्री और माइनस फाइव दोनों ही नेगेटिव है, तो देखो किसमें दोनों नेगेटिव, x negative ये रहा और y negative ये रहा, इसका मतलब इस वाले क्वाड्रेंट में है। ठीक है ना, तो कौन सा क्वाड्रेंट है ये मेरा, थर्ड क्वाड्रेंट, तो ये आ गया मेरा थर्ड क्वाड्रेंट। ठीक है, तो ये तो मैंने सारे लिख दिया, अब मुझे वेरीफाई भी करना था इनको इस पे लोकेट करके, तो चलो करते हैं लोकेट। जहाँ इंटरसेक्टिंग होती है वहां जीरो होता है, one two three four five six seven. ठीक है, आप इसे अपने ग्राफ पेपर पे ही बनाना, minus three minus four minus five minus six. यहाँ पर मैं सारे पहले ये पॉइंट्स लिख देती हूँ, उसके बाद बस हम इन्हें प्लॉट कर देंगे। ठीक है, y यहाँ माइनस होता है तो minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven. ठीक है, चलो करें प्लॉट। माइनस टू एक्स, तो x वाली लाइन पे है माइनस टू ये रहा, और y है फोर, तो आपको क्या करना है, यहाँ से एकदम सीधी लाइन ले जानी है। ठीक है, ये लाइन मैं ड्रॉ नहीं कर रही हूँ, फोर तक, और यहाँ पर डॉट बना देना है, और इस डॉट पे क्या लिखना है आपको, माइनस टू और फोर। आप चाहो तो इसे नाम भी दे सकते हो ए। ठीक है, चलो थ्री और वन, एक्स है मेरा थ्री प्लस का, तो पहले एक्स एक्सिस पे आ जाओ, थ्री ये रहा आपका, ठीक है, और माइनस वन है अब। ठीक है, माइनस वन मतलब वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस में ऊपर की साइड प्लस के और नीचे माइनस के हैं, तो फिर नीचे की साइड जाऊंगा ना माइनस, ये ना माइनस वन पहले भी है, तो यहाँ बनेगा डॉट। ठीक है, गलती से भी थ्री के ऊपर मत बनाना डॉट, वो फिर वो हो जाएगा कि वाई जीरो है, तो यहाँ डॉट बनाना है आपको, और यहाँ क्या लिखना है, थ्री और माइनस वन। ठीक है, ये आपका बी पॉइंट दे देते हैं हम इसको नाम। ठीक है, चलो अब है माइनस वन और जीरो, तो माइनस वन एक्स है, तो एक्स वाली लाइन मेरी एक्स एक्सिस, ये रहा मेरा माइनस वन, जीरो मतलब वाई तो कुछ है ही नहीं, अब यही बनेगा डॉट।
ठीक है, माइनस वन पे, और इसको नाम लिखेंगे क्या, माइनस वन और जीरो, और इसको नाम क्या दे देते हैं इस डॉट को, सी। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। वन और टू, एक्स वन है और वाई टू है, एक्स वन ये रहा और वाई टू ये रहा, तो यहाँ पर बनेगा डॉट, इसका मतलब, ठीक है ना। और यहाँ लिख देते हैं वन और टू, और इसको नाम क्या देते हैं, डी इसको, ठीक है। माइनस थ्री और माइनस फाइव दोनों ही माइनस के हैं। पहले एक्स ढूंढो, माइनस थ्री ये रहा, माइनस थ्री माइनस फाइव, ऊपर जाओ नीचे, नीचे, क्योंकि नीचे है वाई माइनस का, तो नीचे आ जाओ, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आप स्केल रख के बनाना, ठीक है। आप चाहो तो लाइन ड्रॉ कर सकते हो, पर बिना लाइन के करोगे तो भी सही रहेगा, ठीक है। ये रहा माइनस थ्री और माइनस फाइव, डॉट दिख रहा है आपको, मैं और थोड़ा इसको मोटा कर देती हूँ, ठीक है। माइनस थ्री और माइनस फाइव, और इसको नाम क्या दे, ई नाम दे देते हैं इसको, ठीक है। सारे प्लॉट हो गए, वेरीफाई कहाँ हुआ है, ये तो सिर्फ प्लॉट किया है मैंने अभी। चलो वेरीफाई करो। इसको नाम दिया था ए, इसको दिया था बी, इसको दिया था सी, इसको दिया था डी, इसको दिया था ई। ए देखो कौन से क्वाड्रेंट में है, सेकंड क्वाड्रेंट में, सही है। बी ढूंढो कहाँ है बी, ये रहा बी, कौन से क्वाड्रेंट में है, फोर्थ में, तो ये भी सही है, ठीक है। सी ये रहा सी मेरा, ये डार्क कर रही हूँ मैं, कौन से क्वाड्रेंट में है। अब आप कहोगे ये तो सेकंड क्वाड्रेंट में है, मैंने तो यहाँ एक्स एक्सिस लिख रखा है, लेकिन आप ध्यान से देखो ये क्वाड्रेंट के अंदर नहीं है, क्वाड्रेंट का पोर्शन सिर्फ ये वाला है, ये जो ग्राफ पेपर जो ये लाइन खींची है इसके ऊपर, ठीक है। मैं आपको ये शेड नहीं कर सकती हूँ मैं यहाँ पर, फिर आपको ये समझ में नहीं आएंगे पॉइंट्स, इसलिए, ठीक है। तो आप ये मत सोचना कि ये गलत है, कहीं आप क्रॉस लगा दो, ये लाइन के ऊपर है सी, ठीक है, इसलिए ये एक्स एक्सिस सही है मेरा। डी पॉइंट ढूंढो, ये रहा डी पॉइंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, सही है। ई पॉइंट, ये रहा ई पॉइंट, कौन से क्वाड्रेंट में है, थर्ड में, हो गया वेरीफाई, ठीक है। लोकेट करना आ गया आपको, ठीक है। ये थर्ड क्वाड्रेंट है, तो इसे मैं नीचे तक कर दूं, कहीं आपको कंफ्यूजन हो, ठीक है ना। आ गया लोकेट करना और प्लॉट करना आ गया कैसे करने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट में आपको प्लॉट ही करना है। ये आपको लिखा है क्वेश्चन, जैसे आपके पास ये है second, plot the points X और Y given in the following table on the plane choosing suitable unit of distance on the axis. अच्छा, यहाँ पर यूनिट क्या है, चलो यूनिट एक बार मैं पहले यहाँ भी आपको बता दूं। देखो मैंने एक बॉक्स में एक नंबर लिखा है, तो उसमें एक यहाँ एक यूनिट लिखी जाती है, वो होती है one unit is equals to one square. Square ही तो बने हुए हैं ये छोटे छोटे, तो एक यूनिट एक स्क्वायर का मतलब एक यूनिट है, ठीक है। ये स्केल है, ये आपको लिखना होता है। सेम यहाँ पर भी वही कह रहा था, ये तभी सुटेबल यूनिट्स बोला है ना, तो इसका मतलब वही लिखेंगे अभी हम। Of distance on the axis, ये पॉइंट्स हैं एक्स और वाई के आपको दे रखे हैं, सिर्फ प्लॉट करना है आपको। तो चलो कैसे करेंगे प्लॉट, पहले मैंने अपनी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना दी है, ठीक है।
तो देखो मैंने यहाँ पर ये है मेरा प्लस का वाई, आप ग्राफ पेपर से बाहर मत लिखना, ठीक है ना। तो ये आपका प्लस का वाई एक्सिस ग्राफ पेपर पे ही लिखना, ठीक है। और यहाँ पर है, मैं यहाँ लिख देती हूँ, चलो एक मिनट रुको, यहाँ लिख रहा हूँ, ये मेरा है प्लस का वाई एक्सिस, ठीक है, ये मेरा है माइनस का एक्स एक्सिस, ये मेरा है माइनस का वाई एक्सिस, ठीक है, और ये मेरा है प्लस का एक्स एक्सिस, ठीक है। पहले नंबर्स डालने, प्लॉट करना है तो जीरो, क्योंकि यहाँ पर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ओरिजिन मेरा जीरो से यहाँ से one two three four five six seven तक मैंने यहाँ डाले हैं, ठीक है। यहाँ पर माइनस क्या आएंगे, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven तक डाल दिए। यहाँ पर डाल देते हैं one two three four five six seven eight nine, मैंने नाइन तक डाले, आगे अगर जरूरत होगी तो और लिख लेंगे, ठीक है। वाई माइनस का है तो माइनस के minus one, minus two, minus three, ठीक है। चलिए प्लॉट करें। फर्स्ट है, पहले क्वाड्रेंट लिख दूं एक बारी मैं यहाँ पर, first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, ठीक है। फर्स्ट है माइनस टू और एट, तो एक्स है माइनस टू, ढूंढो एक्स वाली लाइन पे, ये रहा माइनस टू, वाई है एट, प्लस का है तो ऊपर की साइड जाएंगे ना, तो चलो ऊपर की साइड आप स्केल से ड्रॉ करना, मैं डॉटेड लाइन बना रही हूँ, ठीक है। कहाँ तक बनानी है, एट तक, ये रहा आपका पॉइंट, ठीक है, ये लो, ये रही एट, प्लॉट हो गया। और यहाँ लिखेंगे माइनस टू और एट, और इसको नाम दे देते हैं ए, ए लिख दिया, ठीक है। अब है सेकेंड माइनस वन, इसी के साथ ये माइनस वन, और लिखा है सेवन, प्लस का है ऊपर ही जाएंगे, चलो माइनस वन से सेवन तक चलते हैं, स्केल्स और पेंसिल की हेल्प से ही करना है आपको ये, सेवन तक यहाँ तक, ठीक है। और लो ये ज्वाइन हो गया, ये आ गया मेरा पॉइंट बी, ठीक है ना। और इसके coordinates मैं यहाँ लिख रही हूँ, यहाँ पर स्पेस नहीं है क्योंकि माइनस वन और सेवन, बी हो गया, ठीक है। सी करते हैं, एक्स जीरो है और y है आपके पास माइनस वन पॉइंट टू फाइव। देखो ये पॉइंट में है माइनस का, पहली बात तो y माइनस का यहाँ नीचे है, फोर्थ क्वाड्रेंट में आ जाओ आप, देख लो ना फिगर में, फोर्थ क्वाड्रेंट में वन के बाद होगा वन पॉइंट टू फाइव, तो वन और टू के बीच में होगा ना, बीच में तो वन पॉइंट फाइव जीरो होगा, होगा। देखो माइनस वन और माइनस वन पॉइंट फाइव जीरो और माइनस टू, तो माइनस वन और माइनस टू के बीच का नंबर तो ये है। अब इन दोनों के बीच में कौन सा होगा, इन दोनों के बीच में होगा माइनस वन पॉइंट टू फाइव। तो आप अपने बॉक्सेस काउंट करके बनाना, ठीक है। तो जो थर्ड, सेकंड और थर्ड बॉक्स है उसके बिल्कुल बीच में बनाना, ठीक है। तो ये रहा आपका वो डॉट, और ये तो एक्सिस पे बनेगा क्योंकि मेरा यहाँ पर एक्स जीरो है तो वाई एक्सिस पे बनेगा। इसी डॉट को मैं यहाँ पर लिख देती हूँ सी, ठीक है, और इसके क्वाड्रेंट्स मैं यहाँ लिख रही हूँ जीरो और माइनस वन पॉइंट टू फाइव, ठीक है, यहाँ पर लिख दिया, ठीक है ना। चलो अब ये भी हो गया मेरा सी। अब डी देख, ये वाला देखते हैं वन और थ्री। अब एक्स है प्लस का, अब वाई भी प्लस का है, तो वन और थ्री ये रहे आपके फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो यहाँ पर लिख देते हैं डी और यहाँ लिखते हैं वन और थ्री, ठीक है। अब क्या करें, अब है थ्री और माइनस वन, एक्स प्लस का है थ्री, ये रहा, और वाई माइनस का है तो ऊपर जाऊं नीचे, नीचे ये रहा माइनस वन, तो चलो डॉटेड लाइन बना देते हैं फिर हम इसकी। ये रहा मेरा वो डॉट, और यहाँ पर लिखेंगे हम थ्री और माइनस वन, क्या नाम दूं इसको, ई, ई, ठीक है ना। तो लो ये माइनस वन है, ठीक है, और ये थ्री है, ठीक है। तो ये मैंने सारे पॉइंट्स को प्लॉट कर दिया अपने cartesian plane पे। स्केल यूनिट जो मुझसे कह रहा था वो लिखनी बहुत जरूरी है। One unit is equals to one square. अब आप देख लो आपने सब चीजें लिखी है, Y axis, X axis, unit लिखी है, सारे पॉइंट्स को प्लॉट किया है, A B C D E, A B C D E, ठीक है, सारे पॉइंट्स हो गए प्लॉट। आपको प्लॉट करना आ गया cartesian plane में कैसे प्लॉट करते हैं, ठीक है। ये थी हमारी आज की एक्सरसाइज, exercise 3.3। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछना, मैं आपके डाउट सारे क्लियर कर दूंगी। वैसे अगर आपने इसका कंसेप्ट किया है तो बहुत रेयर चांसेस है कि आपको इसमें डाउट होगा, फिर भी डाउट है तो आप ज़रूर पूछना, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन रखें ताकि जब मैं नेक्स्ट चैप्टर डालूँ आपकी क्लास का, क्लास नाइन्थ का, तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.